Welcome everyone on yet another video of chapter 2 bsc 2nd sem ordinary differential equation maths. So in this video I am going to discuss with you exercise 2.3. इससे प्रीवियस वीडियो में हमने एक्सरसाइज 2.2 ख़त्म करी थी। So now let us start with the basic of this exercise. So इसमें अब हम डील करेंगे ऐसी इक्वेशन से which are solvable for x. इसका मतलब क्या है, अगर किसी इक्वेशन में हम x को लिख सके as a function of y और p। एग्जाम्पल के तौर पे अगर x को हम लिख सकते हैं x is equals to y plus p या y plus p square, तो ऐसी इक्वेशन में हम यूज़ करेंगे 2.3 में यूज़ होने वाले स्टेप्स का। इससे प्रीवियस वीडियो में दैट इज़ एक्सरसाइज 2.2 में हमने कैसी इक्वेशन डील करी थी जहां पर हम y को लिख सकते थे as a function of x and p, that is example के तौर पे y is equals to x square plus p square, तो वहाँ पर हमने ऐसी इक्वेशन से डील करी थी। सो, इसमें और इसमें काफ़ी फ़र्क है, इसलिए आप याद रखिएगा जब भी ऐसी इक्वेशन आए तब हम यहाँ यूज़ करेंगे 2.2 का, और जब भी कोई ऐसी इक्वेशन आए जहाँ पर x को लिख सकते हैं हम as a function of y and p, वहाँ हम यूज़ करेंगे 2.3 का। अब हम बढ़ते हैं इसके वर्किंग रूल की तरफ। सो, ये मेरे पास इक्वेशन नंबर 1 थी, हमने 1 को कर दिया differentiate with respect to y। x मेरे पास था फंक्शन ऑफ वाई पी, जब उसको हम करेंगे डिफ्रेंशिएट तो y और p तो उसमें रहेगा ही, साथ में उसमें मेरे पास एक नई टर्म आएगी, वो मेरे पास क्या होगी d p upon d y. तो उसने बस ये लिखा है यहाँ पे कि उसमें एक नई टर्म इंट्रोड्यूस होगी। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं x को लूँ y square plus p square और इसको मैं करूँ अगर differentiate with respect to y, तो मेरे पास क्या बनेगा, वाई स्क्वायर मेरे पास बनेगा टू वाई और मेरे पास जो पी स्क्वायर है वो मेरे पास बनेगा two p d p by में डी वाई। अब हम क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप में, हम पुट करेंगे d x by d y को as one by p, because जो मेरे पास d y by d x है वो मेरे पास होता है पी, तो बस यहाँ पर हमने इसको रिवर्ट कर दिया है। हम यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे हैं d x upon d y. अगर d y by d x मेरे पास है पी, तो d x upon d y मेरे पास क्या होएगा, ऑफ कोर्स है तो वन बाई पी, बस हमने इसको रिवर्स कर दिया है। सो 2 मेरे पास कैसी इक्वेशन है जिसमें मेरे पास y और p इंक्लूड है। सो इसको सोल्व करने पर जो हमारा सॉल्यूशन आएगा उसमें भी मेरे पास y और p होगा और साथ में मेरे पास इंटीग्रेशन कांस्टेंट c होगा। तो उसने ये लिखा है कि हमने इसका सोल्यूशन मान लिया as a function of y, p और c। अब हम क्या करेंगे, हम 1 को और हम 3 को करेंगे सोल्व और वहाँ से हम निकाल लेंगे वैल्यू p की। इसने कहा है एलिमिनेट, यानी कि यहाँ से p की वैल्यू अगर निकलती है तो यहाँ से निकाल के हम पुट करेंगे इसको 1 में।
अगर p की एलिमिनेशन या p की वैल्यू निकालना थर्ड से पॉसिबल नहीं है तो हम क्या करेंगे, then value of x and y are expressed in terms of parameter p together form the solution. इसका मतलब क्या है, अगर इक्वेशन नंबर 3 से हम p की वैल्यू नहीं निकाल पा रहे हैं किसी भी तरीके से, तो उस केस में हम क्या करेंगे, जो भी मेरे पास x है और जो भी मेरे पास y है उसको हम एक्सप्रेस करेंगे इन टर्म्स ऑफ p, मतलब कि उसका जो भी आंसर आएगा वो आएगा in terms of p। Example के तौर पे x is equals to p square plus two और y is equals to two p plus one, ऐसा कुछ है एग्जाम्पल। तो ये दोनों मेरे पास क्या होंगे, उसके कलेक्टिवली सॉल्यूशन होंगे। इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल। तो फर्स्ट एग्जाम्पल मेरे पास है solve the differential equation x is equals to y plus p square. यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि x को हम लिख सकते हैं as a function of y and p। So यहाँ हम यूज़ करेंगे एक्सरसाइज 2.3 का। यहाँ से वैसे हम y को भी लिख सकते हैं as x minus p square. So इससे मेरे पास क्या चल रहा है पता है कि y is a function of x and p। So इसलिए यहाँ पर आप 2.2 का यूज़ भी कर सकते हैं। आप एक बार ट्राई कीजिएगा कि y is equals to x minus p square से मेरे पास आंसर क्या आएगा। आंसर आपका डिफरेंट आ सकता है बट इट डजेंट मैटर, क्योंकि आपका तरीका सही है। अब हम क्या करेंगे, हम करेंगे इसको differentiate with respect to y। तो क्या होगा, y का मेरे पास बनेगा 1 और p square का मेरे पास बनेगा two p d p by d y. अब d x by d y को हम पुट करेंगे one by p. So one by p is equals to one plus two p d p by d y. यहाँ से हम निकालेंगे value two p d p by d y की, तो मेरे पास क्या आएगी वो one by p minus one. यहाँ से हम p को लेंगे एलसीएम, तो क्या बन गया वन माइनस पी बाई में पी। अब हम यहाँ से निकालेंगे value d p by d y की, तो मेरे पास क्या आएगी वन माइनस पी, जो ये टू पी था इसको हम ले गए डिवाइड में, तो क्या बन गए वन माइनस पी अपॉन में टू पी स्क्वायर। यहाँ से हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ से वेरिएबल को करेंगे सेपरेट, तो क्या बन जाएगा two p square one minus p d p is equals to d y. अब इसको हमें करना है इंटीग्रेट, बट इंटीग्रेट करने के लिए हमें इसको सिंपल फॉर्म में लिखना पड़ेगा। तो अब हम देखते हैं कि इसको हम सिंपल फॉर्म में कैसे लिखेंगे। So two p square upon में one minus p d p by d y, हमने डिनोमिनेटर से लिया है माइनस साइन कॉमन, तो मेरे पास क्या बन गया minus two into p square upon में p minus one d p is equals to d y. Since जो मेरे पास न्यूमिनेटर की डिग्री है वो ग्रेटर है दैट इज पी स्क्वायर, और जो मेरे पास डिनोमिनेटर की डिग्री है वो मेरे पास क्या है वन है, that is p minus one. तो इसको हम यहाँ पर डिवाइड कर सकते हैं। तो वो कैसे करेंगे हम, हम जो पी स्क्वायर इसको हम लिखेंगे डिवाइड के अंदर, और जो मेरे पास पी माइनस वन इसको हम लिखेंगे डिवाइड के बाहर। अब हमें चाहिए पी स्क्वायर, किससे, पी माइनस वन से, तो हम क्या करेंगे इसको मल्टीप्लाई विद पी, तो क्या होएगा अब पी को हम करेंगे पी से तो पी स्क्वायर, एंड जब पी को हम करेंगे माइनस वन से तो क्या आएगा माइनस पी। देन हम इसके करेंगे साइन चेंज, तो इससे कैंसिल आउट हो गया, और अब मेरे पास क्या आएगा p। सिंस इसकी डिग्री और इसकी डिग्री मेरे पास क्या है, कंपेरेबल है, तो यहाँ पर हम इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनेगा, one into p will become p and one into minus one will become minus one, minus plus ये कैंसिल आउट हो गया and we are left with only one. अब हमें एक फॉर्मूला पता है टेंथ के बेस पे, वो क्या है, dividend is equals to quotient into divisor plus remainder. जिनको नहीं पता क्वोशेंट, डिविडेंड, डिवाइजर और रिमाइंडर क्या होते हैं, तो उनके लिए क्या है, जो मेरे पास डिवाइड के अंदर टर्म हो उसको हम कहते हैं डिविडेंड, जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं उसको हम कहते हैं डिवाइजर, और जो मेरे पास आता है उसको हम कहते हैं क्वोशेंट, और जो मेरे पास बच जाता है उसको हम कहते हैं रिमाइंडर। तो मेरे पास एक वेल नोन रिलेशन क्या है, dividend is equals to quotient into divisor plus remainder. इसको समझने के लिए मैं आपको बताता हूँ एग्जांपल। लेट अस सपोज कर लीजिए हमने फाइव को करना है डिवाइड विद टू, तो ये पूरा तो पूरा कटेगा नहीं, सो हम क्या करेंगे, हम करेंगे यहाँ पे टू, तो क्या आएगा फोर माइनस वन, तो मेरे पास क्या आ गया है, जब हम करेंगे फाइव को डिवाइड टू से तो मेरे पास वन क्या आता है रिमाइंडर, और टू क्या आएगा उसका क्वोशेंट। तो हम यहाँ से फाइव को लिख सकते हैं कैसे, टू इंटू टू प्लस वन, किस तरीके से, इसी फॉर्मूले का यूज करके, that is dividend is equals to quotient into divisor plus remainder. तो हमने सिर्फ इसी तरीके का यूज़ किया यहाँ पर। अब इसी फॉर्मूले का यूज़ करके हम इसको लिखेंगे, तो कैसे, dividend is equals to quotient मेरे पास था ये एंड इनटू डिवाइजर, डिवाइजर मेरे पास है p minus one plus remainder, plus remainder मेरे पास क्या है वन, तो हमने इसी फॉर्मूले का यूज़ करके इसको यहाँ लिखा है। हम पी स्क्वायर को यहाँ करेंगे रिप्लेस विद दिस, तो मेरे पास क्या बन जाएगी ये, it will become minus two तो बाहर था ही, एंड पी स्क्वायर की जगह हमने पुट कर दिया p plus one, p minus one plus one. अब हम क्या करेंगे, हम पी माइनस वन को करेंगे सेपरेट, तो यहाँ से हमने इसको सिंपल तरीके से लिखा है। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में अब हम इसकी करेंगे इंटीग्रेशन, क्योंकि अब इसकी इंटीग्रेशन करना पॉसिबल है। तो वो कैसे होगी, मेरे पास माइनस टू तो बाहर है ही, पी की मेरे पास होगी पी स्क्वायर बाई टू, और वन की मेरे पास होगी पी, एंड वन अपॉन में पी माइनस वन की मेरे पास होगी लॉग पी माइनस वन, और डी वाई की मेरे पास होगी वाई। सो आफ्टर इंटीग्रेशन हमें ये मिलता है। अब हम क्या करेंगे, हम जो है टू आउटसाइड द ब्रैकेट है इसको हम ले जाएंगे ब्रैकेट के अंदर। अब यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि यहाँ से पी को निकालना पॉसिबल नहीं है, सो इसलिए हम y की वैल्यू को पुट करेंगे इक्वेशन नंबर वन में। वन मेरे पास क्या थी, वन मेरे पास थी x is equals to y plus p square, तो हम बस y की वैल्यू पुट करेंगे इन इक्वेशन नंबर वन, तो वहां से मेरे पास आ जाएगी x की value. Both these are collectively known as the solution of equation number one.
अब हम चलते हैं एग्जाम्पल नंबर टू पे। एग्जाम्पल नंबर टू मेरे पास क्या है, y is equals to two p x plus y square p cube. अब यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, आप इसको ये मत समझिएगा कि यहाँ पर हम y को कर पा रहे हैं as a function of x and p, क्योंकि यहाँ पर मेरे पास y यहाँ भी है। सो इसलिए अगर यहाँ पर y ना होता तब हम कहते हैं कि मेरे पास क्या है, फंक्शन ऑफ x और p है, बट यहाँ पर मेरे पास y स्क्वायर है। सो इट मीन्स यहाँ पर हम 2.2 का यूज़ नहीं कर सकते। तो हम चेक करेंगे कि इसको हम इन टर्म्स ऑफ x लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते। तो अब हम क्या करेंगे, जो ये टर्म है इसको हम ले जाएंगे इस साइड में, तो क्या बन गया, y minus y square p cube is equals to two p x. हम यहाँ से निकाल लेंगे वैल्यू x की, तो क्या आएगी वो y अपॉन में two p minus y square p cube divide by two p. अभी इस p से एक p कैंसिल आउट हो जाएगा और मेरे पास क्या रह जाएगा, y upon two p minus y square p square divide by two is equals to x. अब हम करेंगे इसको differentiate with respect to y, तो उससे मेरे पास क्या बनेगा, जब हम करेंगे y का तो one by two p y का मेरे पास होएगा वन प्लस सेकेंड फंक्शन का हम करेंगे integration that is one by p का, सो y बाई टू तो बाहर और वन बाई पी का मेरे पास होएगा minus of one by p square d p by d y. Next हम क्या करेंगे, जो मेरे पास वन बाई टू है वो आएगा बाहर और इसमें हम यहाँ यूज़ करेंगे u इंटू we rule का, तो उसके अकॉर्डिंग मेरे पास क्या है, first function that is p square बाहर और वाई स्क्वायर का मेरे पास बनेगा टू वाई प्लस, अब वाई स्क्वायर मेरे पास रहेगा कांस्टेंट और अब हम करेंगे पी स्क्वायर का, तो it will become two p d p by d y. Next step हम क्या करेंगे, हम पुट करेंगे d x by d y को एज वन बाई पी और बाकी ये चीज़ हमारे पास सेम रही। हमने बस क्या किया, हमने वन बाई टू को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया यहाँ पे इस स्टेप में। नेक्स्ट स्टेप हम क्या करेंगे, जो ये मेरे पास टर्म है दिस एंड दिस, इसको हम शिफ्ट करेंगे इस साइड में और यहाँ से हम कॉमन लेंगे d p by d y is equals to, जो मेरे पास ये वन बाई पी है इसको हम ले जाएंगे इस साइड में, तो क्या बन गया one by two p, one by p जब आएगा राइट साइड में तो मेरे पास क्या बन जाएगा माइनस वन बाई पी और ये टर्म मेरे पास यहाँ थी ही। सो इसको सोल्व करके मेरे पास क्या बनेगा minus of one by two p और ये तो यहाँ सेम का सेम रहा ही। अब इन दोनों से हमने ले लिया कॉमन माइनस साइन, तो minus one by two p plus y p square. अब हमें इससे ये बनाना है ताकि हम दोनों में से कुछ कॉमन ले सकें, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, देखिए मैं वहाँ से कॉमन लूंगा वाई बाई पी, तो मेरे पास क्या बनेगा ब्रैकेट के अंदर one by two p plus y p square into d p by d y, और जो मेरे पास ये नेगेटिव में था उसको हम लाएंगे लेफ्ट हैंड साइड में, so it will become plus का। सो ये फैक्टर और ये फैक्टर मेरे पास क्या है, कॉमन है, तो जब इसको हम लेंगे कॉमन तो यहाँ मेरे पास बचेगा one plus y by p into d p by d x, तो हमने लिखा है। अब हम क्या करेंगे, हम इस फैक्टर को कर देंगे नेग्लेक्ट, क्यों कि इसमें मेरे पास d p by d y की टर्म नहीं है। सो मेरे पास अब क्या रहता है, जीरो के इक्वल दिस फैक्टर।
अब हमने क्या किया नेक्स्ट स्टेप में, हमने मल्टीप्लाई कर दी पूरे को p से ताकि ये जो डिवाइड में p है ख़त्म हो सके। सो क्या बन गया, p plus y d p by d y is equal to zero. तो यहाँ से क्या करेंगे हम, यहाँ से वेरिएबल को करेंगे सेपरेट। कैसे, p is equals to minus y d p by d y, d p के नीचे मेरे पास क्या आएगा p, और डी वाई के नीचे मेरे पास क्या आएगा y। So d p by p is equals to minus d y by y. ये मेरे पास क्या है माइनस, तो जब इसको मिलाएंगे इस साइड में तो मेरे पास क्या बनेगा ये d p by p plus d y by y is equals to zero. इसको अब हम करेंगे इंटीग्रेट, तो क्या बनेगा डी पी बाई पी का बनेगा log p, d y by y का बनेगा log y, and integration of constant will become log c, क्योंकि मेरे पास दोनों क्या है log में है। क्या बन गया log y p is equals to log c, this means y p is equals to c. यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि यहाँ से p की वैल्यू निकालना बहुत ही आसान है, तो इसलिए p is equals to c by y। तो अब हम क्या करेंगे, जो मेरे पास ये p की वैल्यू आई है इसको हम पुट करेंगे इक्वेशन नंबर वन में। तो मेरे पास वन क्या थी, वन मेरे पास थी y is equals to two p x plus y square p cube. So p की वैल्यू पुट करेंगे तो p की वैल्यू मेरे पास है सी अपॉन वाई, तो इसको पुट करके लास्टली सोल्व करके मेरे पास क्या बचेगा, y is equals to two c x upon y plus c cube upon y. So अब हम पूरे को करेंगे मल्टीप्लाई विद वाई। सो क्या आ गया मेरे पास, y square is equals to two c x plus c cube. So ये मेरे पास क्या है रिक्वायर्ड सोल्यूशन। सो जहाँ से p की वैल्यू निकालना आसान है तो उसको हम पुट करेंगे इक्वेशन नंबर वन में, और जहाँ से नहीं है तब हम क्या करेंगे, हम y को और x को रखेंगे इन टर्म्स ऑफ p। तो ये आप ध्यान रखिएगा। अब हम मूव करते हैं एग्जाम्पल नंबर थ्री की तरफ। So now we are on example number three. So example number three मेरे पास क्या है, x is equals to y plus a log p। तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि x को हमने एक्सप्रेस किया है as a function of y और p। यहाँ से आप y को भी as a function of x और p लिख सकते हैं। कैसे, x minus a log of p। तो यहाँ पर आप एक्सरसाइज 2.2 का यूज़ कर सकते हैं। तो हम इन दोनों मेथड से इसको करेंगे solve, but first of all इसको हम करते हैं अकॉर्डिंग टू एक्सरसाइज 2.3। इसको मैंने मान लिया क्वेश्चन नंबर वन। तो अब मुझे क्या करना है, मुझे वन को करना है differentiate with respect to y। तो मेरे पास क्या बनेगा, d x upon d y is equals to y का मेरे पास होएगा वन और ए मेरे पास है। अब log p का मेरे पास क्या होएगा, log p का मेरे पास होएगा one upon p d p by d y. अब d x by d y को हम पुट करेंगे वन बाई पी एंड सब कुछ सेम। अब हम क्या करेंगे, हम दोनों साइड करेंगे मल्टीप्लाई विद पी। तो क्या बनेगा मेरे पास ये one is equals to p plus a d p by d y. अब पी को हम करेंगे इस साइड शिफ्ट, तो क्या बनेगा one minus p is equals to a d p by d y. अब हम क्या करेंगे, हम करेंगे वेरिएबल को सेपरेट, तो उससे मेरे पास क्या होएगा d y is equals to a d p upon में वन माइनस पी।
इसको हम करेंगे इंटीग्रेट, तो मेरे पास कैसे आएगा, dy का मेरे पास होएगा इंटीग्रेशन y, जब हम करेंगे इसका तो मेरे पास क्या होएगा log वन माइनस पी और माइनस पी का मेरे पास होएगा माइनस वन, जो कि आएगा डिवाइड में, एंड c लगा दिया मैंने इंटीग्रेशन कांस्टेंट, तो मेरे पास क्या आ गया answer, y is equals to c minus a log one minus p। Second equation से आप देख सकते हैं कि p की वैल्यू सेकंड से नहीं निकाल सकते, सो इट मीन्स मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इसका आंसर y और x की टर्म में लाना पड़ेगा। तो अब हम क्या करेंगे, हम y को पुट करेंगे वन में, तो उससे मेरे पास क्या आएगा, x is equals to y की मेरे पास क्या वैल्यू है, c minus a log one minus p plus a log p। So this and equation number two मेरे पास क्या है, रिक्वायर्ड सॉल्यूशन है मेरे पास ये गिवन इक्वेशन का। तो इसको अब हम सोल्व करते हैं एक्सरसाइज 2.2 के मेथड से। तो कैसे कर सकते हैं हम, वन को हम लिख सकते हैं इस तरीके से, y is equals to x minus a log p। तो यहाँ से हम क्या देख पा रहे हैं, हमने y को कर दिया express as a function of x और p। तो इसलिए यहाँ पर हम यूज़ करेंगे एक्सरसाइज 2.2 के स्टेप्स का। फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ करेंगे इसको डिफ्रेंशिएट, तो मेरे पास क्या आ गया, dy by d x is equals to one minus a log p का मेरे पास बनेगा one by p d p by d x. Then हम पुट करेंगे dy by d x को p, तो क्या आ गया, p is equals to one minus a upon p d p by d x. Next step हम क्या करेंगे, हम लेंगे यहाँ से p का एलसीएम, तो क्या आ गया मेरे पास ये p minus a d p by d x. Then हम क्या करेंगे, हम इस p को ले जाएंगे साइड में, तो मेरे पास क्या बनेगा, p square equals to p minus a d p by d x. अब इसको हम करेंगे सेपरेट, तो क्या बनेगा, a d p by d x equals to p minus p square. यहाँ से मैंने कॉमन लिया है p and we left is only one minus p. तो अब हम करेंगे यहाँ पर वेरिएबल को सेपरेट, वो कैसे, इसको हम ले जाएंगे डिवाइड में और जो मेरे पास डी एक्स को ले जाएंगे इस साइड में, तो क्या बनेगा, ए डी पी अपॉन में p one minus p is equals to d x. इसको हमने दे दी क्वेश्चन नंबर स्टार। इसका अब हमें करना है इंटीग्रेशन, बट उसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमें इसको लिखना पड़ेगा सिंपल फॉर्म में। तो यहाँ हम यूज़ करेंगे पार्शियल फ्रैक्शन का, तो उसके लिए हम क्या करना पड़ेगा, हम कंसिडर करेंगे one upon p one minus p को as a upon p plus b one minus p, जहाँ पर ए और बी मेरे पास क्या है, कांस्टेंट है। तो हम पूरी को करेंगे multiply with p one minus p, तो मेरे पास क्या आएगा, one is equals to a, p से कट जाएगा पी और मेरे पास क्या आएगा वन माइनस पी, और वन माइनस पी से कट जाएगा वन माइनस पी और मेरे पास क्या आएगा पी। तो पहले हम पुट करेंगे पी को वन, तो पी को वन पुट करने से मेरे पास क्या आएगा, जो ये मेरे पास टर्म है मेरे पास आएगा जीरो, और मेरे पास यहाँ क्या बनेगा b into one is b, तो मेरे पास क्या आ गई वैल्यू बी की वन। और अब हम पुट करेंगे पी को जीरो, तो मेरे पास क्या आएगा ये टर्म जीरो, और यहाँ से मेरे पास बनेगा a one minus zero plus b into zero, तो मेरे पास ए क्या आ गया वन।
तो इन दोनों वैल्यू को हम पुट करेंगे इस इक्वेशन में, तो मेरे पास क्या आ गया, one upon one minus P is equals to one upon P plus one upon one minus P. So star मेरे पास क्या बनेगी, ए अपॉन में one by P plus one by one minus P D P is equals to D X. बस हमने simply one by P one minus P को लिखा है सिंपल फॉर्म में। अब हम करेंगे इसको इंटीग्रेट, तो मेरे पास क्या आएगा, इंटीग्रेट करने पर वन बाई पी का बनेगा log p और one by one minus P का बनेगा log one minus P upon में minus one is equals to D X का मेरे पास बनेगा एक्स और मेरे पास आएगा इंटीग्रेशन कॉन्स्टेंट सी। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया log p और जो मेरे पास ये माइनस था ये आएगा ऊपर log one minus P is equals to X plus C. तो क्या आएगा लास्ट में मेरे पास log p minus log one minus P मेरे पास क्या बनेगा log p अपॉन में one minus P is equals to X plus C. Four से आप देख पा रहे हैं कि हम यहाँ से p की वैल्यू नहीं निकाल सकते, so it means this equation और equation number third that is जिसमें मेरे पास वैल्यू थी y की, वो क्या थी y is equals to x minus a log p. So it means equation number four और ये मेरे पास इक्वेशन क्या फॉर्म करेगी, सॉल्यूशन फॉर्म करेगी गिवन इक्वेशन का। सो यहाँ पर हमारे एग्जाम्पल होते हैं ख़त्म। सो ये रही मेरे पास एक्सरसाइज और इसके मेरे पास रहे नीचे आंसर। तो फ्रेंड्स आज हमने 2.3 ख़त्म कर ली है। From next lecture we will start exercise 2.4। So thank you for watching this video and share this video with your friends ताकि ये उनके लिए भी हेल्पफुल हो सके। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज के सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and have a good day and stay home stay safe.